तो गाइस देखो स्मार्टफोन्स का क्या है, मतलब कुछ हजारों से लेके और फिर डेढ़ पौने दो करोड़ रुपए तक भी आते हैं। लेकिन आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए और मैं आपको बताने वाला हूं कि under 20,000 best phone कौन से हैं मार्केट में अभी जो आप ले सकते हैं और आपको काफी एक अच्छा पावरफुल एक्सपीरियंस मिलेगा इन सभी फोन्स के साथ में। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। अब गाइस देखो लिस्ट तो बहुत लंबी थी बट मैंने कंपाइल किए हैं ये छह phones जहां पे एक तरफ लावा है, एक तरफ samsung, बीच में OnePlus भी है, नथिंग भी है, रियलमी भी है और मोटोरोला भी है। काफी इंटरेस्टिंग ये phones हैं जो आपको इस बजट में मिलते हैं और 20,000 की रेंज में ना काफी एक प्रीमियम आपको एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो starting off with this one guys, ये है हमारे पास में लावा का Blaze Curve और ये जो phone है मैं बोलूंगा कि 20,000 के नीचे दोस्तों जिस प्राइस पे phone अभी आ रहा है ना, आपको एक बहुत प्रीमियम एक्सपीरियंस मिल जाता है। मतलब अगर हम बात करें इसके कर्व्ड स्क्रीन की या अगर हम बात करते हैं the way the phone feels in hand, clean आपको जो एंड्रॉयड के अंदर मजा मिल जाता है without any extra applications pre installed. अगर हम बात करते हैं कैमरा की तो यहाँ पे एक 64 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल कैमरा है, 5000 एम एच की बैटरी है। मतलब ऑल टुगेदर एक बहुत अच्छी वैल्यू लेके आता है 20,000 के नीचे, जहाँ पे प्राइस है सेवनटीन ट्रिपल नाइन और ऐसे में डायमेंसिटी 7050 प्रोसेसर के साथ में, मतलब ऑल टुगेदर अगर हम एक बात देखें इस phone की तो definitely a great value for this price. तो सबसे पहला जो पिक हमने किया है वो है ये Lava Blaze Curve. दोस्तों इसके बाद अगर हम आगे बढ़ जाते हैं तो हमारे पास में और बहुत सारे phones हैं। जो next one that we have is this, और ये है रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का Narzo 70 Pro। अब ये जो phone है ये एसेंशियली सेम phone ही है जो रियलमी का 12 प्लस है उस जैसा ही, बट अगेन यहाँ पे भी जो आपको वैल्यू मिल रही है वो बहुत अच्छी है बिकॉज हमारे पास में अगेन, अ, 7050 प्रोसेसर है मीडियाटेक डायमेंसिटी, और ये लेके आता है एक 50 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल कैम सेटअप, जहाँ पे, अ, जो डिज़ाइन है इस phone का वो बहुत आपको अच्छा लगेगा, एकदम ऐसा फ्लैट एजेस के साथ में काफ़ी आपको एक you know premium experience मिलने वाला है। हमारे पास में 120 हर्ट्ज का इसके अंदर भी स्क्रीन लगा है, इसमें भी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, 67 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग को Support करता है। और ऑल टुगेदर अगर आपको रियलमी वाले phones पसंद है जो कि काफ़ी लोगों को हैं, तो मेरे ख्याल से ये जो नार्जो सीरीज है इसका 70 Pro एक अच्छी वैल्यू लेके आता है, जहाँ पे हेडफोन जैक वगैरह भी है यार। तो मतलब you know मेरे ख्याल से ओवरऑल अगर हम देख लें तो ये भी एक बहुत अच्छा फिट बैठता है 20,000 के नीचे के बजट में। दोस्तों अगर हम आगे बढ़ते हैं तो फिर हम बात करते हैं इसकी, और इस phone को अभी आए हुए टाइम हो गया है बट अभी भी मैं बोलूंगा कि ये एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रपोजिशन बनता है 20,000 के नीचे, which is the OnePlus Nord CE 3 Lite।
थोड़ा पुराना phone ये हो गया है बट अभी भी काफ़ी लोगों के लिए ना ये बहुत पहली पसंद बन जाता है कंसिडरिंग कि ये वन प्लस की तरफ से आता है। हमारे पास में एक 120 ट्वेंटी हर्ट्ज वाला एमोलेड स्क्रीन है इस phone के अंदर भी। जो बैटरी है वो पाँच हज़ार एम एच की, अगेन आपको एक अच्छा बैकअप मिल जाएगा। कैमरा जो है प्राइमरी वो 108 मेगापिक्सल्स का है, तो ये एक इसकी मेन हाईलाइट है phone की ऑल टुगेदर। और अगर हम बात करते हैं डिज़ाइन, जैसे इसके वाइब्रेंट कलर्स हैं तो यूथ को काफ़ी ये टारगेट करते हैं और overall it's a great value. Again बीस हज़ार के नीचे के बजट में अगर आपको वन प्लस का फील चाहिए तो ये जो Nord सी थ्री लाइट है, वैसे भी सी फोर लाइट भी लगता है आने वाला है, but still this becomes a great value for this price. अब दोस्तों आगे अगर हम बढ़ते हैं ना, तो एक phone जिसको मैं लेके आऊंगा लिस्ट में, ऑल्दो प्राइस थोड़ा सा ऊपर है बीस हज़ार के, बट अगर आप मैनेज कर सकते हो और कभी-कभी ऑफर्स में आपको बीस की रेंज में मिल जाएगा, तो गाइज ये phone है जिसका कोई मुकाबला नहीं है, स्पेशली इस प्राइस ब्रैकेट में बहुत एक अच्छा phone बन जाता है, which is the new Nothing Phone 2a। मतलब पहली बात तो आप डिज़ाइन ही देख लो, जितना इंटरेस्टिंग इस phone का पूरा डिजाइन है, ग्लिफ इंटरफेस आपको मिलता है, एक बहुत ही प्रीमियम स्क्रीन है, अगेन 120 हर्ट्ज पे ऑपरेट करता है, सिमेट्रिकल बेजल्स हैं ऑल अराउंड। अगर हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे MediaTek Dimensity 7200 Pro processor को यूज किया है नथिंग ने। 50 प्लस 50 मेगापिक्सल्स का ये ड्यूअल कैम सेटअप है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, थर्टी टू मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा है। जो डिजाइन है, आपको जो पूरा नथिंग ओएस का फ्लेवर मिलता है ना, guys this phone is really class apart. मतलब बहुत एक अच्छा एक्सपीरियंस लेके आता है ये नथिंग का phone 2a। Under 20 launch हुआ था तो स्पेशल प्राइस थी on the day of sale, बीच बीच में हो सकता है आपको ऑफर से मिल जाएगा। इस phone को मत छोड़ना, बहुत एक अच्छा एक्सपीरियंस है इस नथिंग के phone में। अब गाइस अगर आगे बढ़ते हैं ना, तो next what we have is this, ये है मोटोरोला का phone जी फिफ्टी फोर। आपको मोटोरोला कितनी अच्छी एक वैल्यू दे रहा है ऑल टुगेदर अगर हम देख लें डिवाइसेस में, तो ये जो phone है काफ़ी एक इंटरेस्टिंग प्राइस बजट में आता है और उस प्राइस के साथ में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला ये स्क्रीन मिल जाता है। कैमरा है हमारे पास में ओ I S वाला 50 मेगापिक्सल्स प्लस 8 का अल्ट्रा वाइड। आपको बैटरी जो इस phone में छह हज़ार एम एच की मिल जाती है। Overall combined with again clean UI of Motorola, जहां पे ये वाले ऑप्शंस तो आपको पता है मिलते ही हैं Moto के phone में, तो ये सारी चीज़ों के साथ में Moto का जो जी फिफ्टी फोर है again becomes a great choice budget अगर आपका बीस हज़ार के नीचे है। अगर हम बात करते हैं इस लास्ट phone की, तो मेरे पास में ये है for all the Samsung fans, which is this Samsung Galaxy M thirty four five G. ये phone भी दोस्तों बीस हज़ार के नीचे आता है और यहाँ पे आपको samsung के यूआई का जो है वो पूरा फ्लेवर मिलेगा, samsung का वन यूआई आपको इस phone में मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं कैमराज की, तो we have a triple cam setup, जहाँ पे this is a 50 megapixels plus 8 megapixels का प्लस 2 मेगापिक्सल मैक्रो भी है ऑफकोर्स। छः हज़ार एम एच की बैटरी है इस phone में भी। प्रोसेसर जो है वो है एक्सिनोस का 1280। और ओवरऑल अगर हम samsung का एक इसमें डीएनए समझें with this new design language, आपको हेडफोन जैक भी मिल रहा है। ओवरऑल एम सीरीज के पॉइंट ऑफ व्यू से the M thirty four is again बहुत एक अच्छी फिट है इस प्राइस ब्रैकेट में। Guys there you have it. मतलब अगर हम बात करते हैं तो यहां से लेके यहां तक सारे phones 20,000 के नीचे हैं, थोड़ा बहुत कोई ऊपर भी है, but more और less in the same bracket. अलग अलग ब्रांड्स की तरफ से आते हैं, डिपेंडिंग ऑन की who you are, आप अपना phone यहां से पिक कर सकते हैं। अगर आपको वन प्लस का ही phone चाहिए, वन प्लस का ऑप्शन है। अगर आपको लेट से कर्व स्क्रीन चाहिए 20,000 के नीचे, तो Lava Blaze Curve fits the bill. अगर हम बात करते हैं आपको एक क्लीन यूआई चाहिए और एकदम बहुत ही अलग सा ही phone चाहिए, तो Nothing Phone 2a no brainer. Samsung का phone चाहिए, मतलब दिस इज द लिस्ट. 20,000 के नीचे best smartphones India में। नीडलेस टू से सारे phones ऑफ कोर्स 5G हैं, सारे phones ऑफ कोर्स आपको बेसिक ऑप्शंस जो होते हैं लाइक फिंगरप्रिंट स्कैनर वो सब चीजें वो प्रोवाइड करते हैं। तो गाइस अब आप बताओ कि आपका फेवरेट phone कौन सा है इनमें से, और आप इनमें से कौन से phone को पिक करना चाहोगे, या आपका कोई और रिकमेंडेशन सबके अलावा नीचे कमेंट करते हुए। वैसे मेरा पर्सनल फेवरेट है फिलहाल ये वाला until the next one comes. लेकिन अगर मैं पिक करता इन सब में से तो मैं आपको मेरी रैंकिंग बताता हूँ, 1 2 3 4 करके 6 तक। Okay, number 1 Nothing, number 2 मैं बोलूँगा Narzo, नंबर 3 है लावा, नंबर 4 है OnePlus, number 5 Motorola and number 6 Samsung. इन 6 में से ये मेरी रैंकिंग है। आपकी क्या है नीचे कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो का इंतजार करना बिकॉज बहुत जल्दी आपके लिए और इंटरेस्टिंग वीडियोस में लेके आने वाला हूँ। फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।